जहें दोस्तों, वेलकम टो इंडिफेंस यूटूब चैनल, आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगी इंडियान आर्मी के मरीन कमांडोस, मार्कोस कमांडोस की ट्रेनिंग के बारे में मार्कोस कमांडोस इस पूरी दुनिया का सबसे खतरनाख स्पेशल फोर्स यूनिट है, यूएस नेवी सील भी जिनके आगे सर जुकाती है, वो है मार्कोस, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले इंडिफेंस यूटूब चैनल को सब्सक्राब कर लिजे क्योंकि हम इंडिय वाले फोज के नाम से भी जाना जाता है, मार्कोस कमांडोस की सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा टफ होता है, मार्कोस कमांडो बनने के बाद भी इनकी ट्रेनिंग चलती रहती है, इसलिए कहा जाता है, मार्कोस ट्रेनिंग is a continue process, इसका कभियांत नहीं होता जब कि एक मार्कोस कमांडो रिटार ना हो जाए, एक मार्कोस कमांडो फ्री फॉल क्वालिफाइड भी होते हैं, जैसे पैरा-SF होता है, एरोपलेन से कूद कर वो पैराशूट को उपन करके हाहो और हालो जंप्स के लिए भी ट्रेंड होते हैं, इसके ट्रेनिंग उन्हें पै बाहर हो जाते हैं, क्यूंकि इस तीन दिन में एक स्रॉलियर की फिजिकल फिटनस, मेंटल टफनेस को पूरी तरीके से टेस्ट किया जाता है, एक नेविय ऑफिसर बनना अलग चीज़ है, एक मार्कोस कमांडो बनना दूसरी चीज़ है, क्या उस बंदे के अंदर मार्कोस क इस पूरी दुनिया में यूएस नेवी सील्स भी इसी हेल वीक में अपने सोल्यर को ट्रेंड करता है इस हफते में 15 से 18 घंटे फिजिकल ट्रेंडिंग एक सोल्यर को दी जाती है अपने अंदर की सारी एनरजी टफनेस उस सोल्यर को पूरी तरीके से तोड़ दिया जाता है त उन में से 97-98% सोल्यर इसी हेल विक में बाहर हो जाते हैं लेकिन मैं आपको बता दू अभी तो मार्कोस की एक्चुल ट्रेंडिंग शुरू भी नहीं हुई है ये प्री सेलेक्शन मोड है और जो लोग ये प्री सेलेक्शन मोड हेल विक को क्रॉस कर लेते हैं उन्हें फर् स्कुल नहां में कुछ समय के लिए इन्हें ट्रेंड किया जाता है इस जनिया में जितने भी तरह mi तरह Kore लगग सब को चलाने के लिए लिए अडवांस्ट ट्रेणिंग में उन्हें एडवांस्ट लेवल की डाइविंग कोर्स भी कंप्लेट करवाया जाते हैं, क्मांडो टेक्टिक स्कील्स के बारे में सिखाया जाता है, दुश्मन को कैसे जानना है, उसके स्ट्रेंद और उसके विकनिस को कैसे आइडिन्टिफाई करना है यह सारी चीज़ एक मार्कोस कमांडोस को सिखा जाते हैं इसके इलाबा क्लोज़ कोर्टर बैटल हैंड-to-hand कॉम्बैट में क्रफ मागा जैसे मार्शाल प्रत की टेनिंग उन्हें दी जाती है क्रफ मागा एक इसराइली मार्शलार्ट है जिने specially design किया गया है special forces और practical situations को देखते हुए मार्कोस कमांडोज को हर एक तरकी situations के लिए trained किया जाता है advanced training में उन्हें field training दी जाता है जिने situational training भी कहा जाता है इसमें उन्हें counter-insurgence encounter terrorism, anti-terrorist operations को अंजाम देने की परशिक्षन दी जाती है इस सारी training को complete करने के बाद मार्कोस training की सबसे ज़्यादा dangerous part के आगे वो खड़े हैं जिने कहा जाता है death crawl इसको death crawl का नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि स्टास को complete करते हुए एक soldiers को मौत का सामना करने का एहसास हो जाएगा इस training में लगबग 2600 फिट तक मोटे कीचर के अंदर घुस कर crawl करना होता है इतने मोटे कीचर के अंदर 30 किलो के battle load और 7.5 किलो के rifle को लेकर crawl करना किसी मौत से कम नहीं है इस crawl को खतम करने के बाद जब एक commandos की energy एकदम drain हो जाती है उस वक्त पर उन्हें 3 किलो मीटर की obstacle को cross करने के लिए भेजा जाता है और एक ऐसी timing दी जाती है कि high speed पर अगर इस obstacle को cross नहीं किया जाता है तो वो soldier fail हो जाएगा सब exercise को करने के बाद जब exfoliator की energy पूरी तरीके से खतम हो जाती है वो अंदर से टूप चुका है शरीर के एक भी पाट को हिलाने की शमता नहीं है उस वक्त पर उन्हें ले जाया जाता है shooting ट्रेनिंग के लिए shooting round में लगबग 90 feet की दूरी से उन्हें accurate shoot करना है shooting के second phase में कमांडो को सामने रखा जाता है target और कमांडो के बीच में 45 cm का दूरी होता है और 90 feet की दूर से उसके बड़ी को उसी target को hit करना है शर्थ सिर्फ इतना है कि कमांडो को चोटना लग जाए अगर उससे चलाए हुई जरा सी भी चूकती है तो उसके बड़ी की जान तक जा सकती है क्योंकि इस training में गोलिया असली होती है सारी training को complete करने के बाद एक मार्कोस कमांडो को further training के लिए भेजा जाता है जहां पर उन्हें open और close circuit diving demolition highly endurance training करवाय जाते हैं एक मार्कोस कमांडो की endurance इतना होता है कि उसस उपर endurance कीसी का हो ही नहीं सकता इसके लाबा air one advance training समुंदर के 200-300 मीटर नीचे सब्मरीन में operations को अंजाम देने की training दी जाती है बहुत तरके language को पढ़ना बोलना और समझने की भी training एक मार्कोस कमांडो को दी जाती है इसके लाबा bomb और explosive material को handle करने की training दी जाती है मार्कोस कम जाता है नेवल special warfare tactical training center में यहाँ पर उन्हें combat diving और underwater operations के बारे में पूरी जानकारी दी जाती है उन्हें train किया जाता है कैसे underwater operations को अंजाम देना है कैसे underwater demolition को अंजाम देना है सारी training को जब एक soldier complete कर लेता है तब वो बनता है मार्कोस कमांडो मार्कोस कमांडो की training में dropout rate 95-97 है सो लोगों में से सिर्फ दो से तीन लोग ही मार्कोस कमांडो बन पाते हैं इसलिए उन्हें कहा जाता है the few the fearless आशा करतों आप सबको मार्कोस कमांडो की training details पसंद आई होगी वीडियो पसंद आने पर like और share किये मार्कोस के बारे में अगर आप कुछ जानना चाते हैं तो कुमेंट बॉक्स में लिखे मां उसका अंसर जरू करूँगा मिलते आप से अगले वीडियो में साहब दब्द के लिए जय हिंद जय भारत इनकलाब जिनदाबाद भारत माता की जय